आज की इस वीडियो में हम लोग Bihar board class seventh प्रश्नावली 10.1 का देखेंगे इस वीडियो में, तो देखते रहिएगा वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए बिना समय गंवाए हम करते वीडियो को स्टार्ट। तो देख लीजिए यहाँ पे दस प्रश्नावली 10.1 का क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है अनुपात ज्ञात कीजिए। तो चलिए हम इनको देख लेते हैं अपने कॉपी में, और कॉपी में ही इनको पहला नंबर में यहाँ पर दिया हुआ है अनुपात ज्ञात कीजिए।
तो यहाँ पर देख लीजिए समझ लेते हैं।
तो अनुपात हमें याद रखना है। देखिए अनुपात का चिन्ह इस प्रकार से होता है, ये हो गया हमारा अनुपात का चिन्ह। अगर सम अनुपात का है तो यहाँ पर हमारा ये हो गया सम अनुपात का चिन्ह। तो इसमें हमें क्या कह रहा है अनुपात, तो अनुपात ये हो गया हमारा चिन्ह। तो इसके रूप में ऐसे निकालने के लिए इनको क्या है तीन किलो छः सौ ग्राम से। तो यहाँ पे देख लीजिए आपको याद रखना है, या तो आप तीन किलो इसको यहाँ पे किलो को ग्राम में बदल लीजिए या फिर ग्राम को आपको किलो में बदल लेना है। तो यहाँ पे हम अगर किलो को ग्राम में बदल लेते हैं तो बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। ये क्या हो गया अनुपात में। तो चलिए हम इनको देख लेते हैं। सबसे पहले क्या है तीन किलोग्राम, तो तीन किलोग्राम को क्या करते हैं हम इसको ग्राम में बदल लेते हैं। तो हमें पता है एक किलोग्राम, एक किलोग्राम, एक किलोग्राम बराबर कितना होता है एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम होता है, ये हम सबको पता है। तो जब एक किलोग्राम का यहाँ पे एक हज़ार ग्राम होता है, इसी प्रकार से तीन किलो यहाँ पे तीन किलोग्राम है, तीन किलोग्राम है, किलोग्राम है, तीन किलोग्राम है तो क्या हो जाएगा तीन गुने एक हज़ार, एक हज़ार को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। यहाँ पर तीन है तीन और तीन पे ये शून्य डाल देंगे तो ये हो गया तीन हज़ार ग्राम में। तो इसमें देखिए यहाँ पे इनको क्या करना है, ग्राम से क्या करना है, इसमें भागा, यहाँ पे तीन हज़ार ग्राम में भागा देना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे बराबर में तीन हज़ार ग्राम, इसको पहले लिखेंगे तीन किलोग्राम है, तीन किलोग्राम को पहले लिख दिए, इसको ग्राम में बदले हैं तो तीन हज़ार ग्राम हो गया, ग्राम लिख दिए। और बट्टे में छः सौ ग्राम है तो लिखेंगे बट्टे में छः सौ ग्राम। तो इस प्रकार से देखिए ये ग्राम से ग्राम तो कट जाएगा डायरेक्ट, और इसमें देखिए ये दो शून्य और इसमें भी ये दो शून्य कट गया, तो इसमें बच गया छः और इसमें तीस, तो छः एकन छः और छः पंचे के तीस। तो इसको हम कैसे करेंगे अब, अब नीचे हम यहाँ पे कर नहीं सकते हैं, तो यहाँ पे ऊपर में देखिए ये हो गया पाँच, तो पाँच इस प्रकार से लिख देंगे। और यहाँ पे बट्टा की जगह ये जो बट्टे दिए हैं इनको बाय बोल सकते हैं या बटा बोल सकते हैं, तो बटा की जगह हम यहाँ पे लिखेंगे अनुपात, ये हो गया अनुपात, और ये एक हम यहाँ पे लिख देंगे, पहले ऊपर वाले को लिखते हैं फिर नीचे वाले को, यही क्या हो जाएगा पहला का आंसर। इसी प्रकार से दूसरा नंबर, दूसरा देखिए दूसरा नंबर में देखिए ये क्या है, ये था किलोग्राम में, अब ये है घंटा में। तो आप लोगों को पता होना चाहिए एक घंटा में कितना मीटर मिनट होता है। यहाँ पे देखिए मिनट में दिया हुआ है, तो हम इसको घंटे को मिनट में बदल लेते हैं। तो यहाँ पे आप किसी को ज़रूरी नहीं है इसमें हम घंटे को बदलना ज़रूरी नहीं है मिनट में, आप मिनट को भी बदल सकते हैं घंटा में। तो यहाँ पे हम घंटा को अगर मिनट में बदलते हैं तो ये आसानी से निकल जाएगा, तो इसीलिए हम घंटा को बदलते हैं। एक घंटा में हमें पता है, एक घंटे में हमें पता है कि यहाँ पे साठ मिनट होता है, साठ मिनट होता है। तो यहाँ पे एक घंटा में अगर साठ मिनट होता है तो यहाँ पे दो घंटा दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे दो घंटे, दो घंटे बराबर कितना हो जाएगा दो गुने साठ मिनट।
ये हो गया मिनट। तो हम इसको लिख सकते हैं मिनट है, तो इसको मिनट को हम इस प्रकार से साठ दूनी एक सौ बीस मिनट हो गया, मिनट हो गया एक सौ बीस मिनट। तो इसमें एक सौ बीस मिनट से क्या करना, एक सौ बीस मिनट में क्या करना है, तीस से भागा देना है, तीस मिनट से। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक सौ बीस मिनट में क्या करना है, मिनट में आपको यहाँ पे तीस मिनट से भागा देना है, तीस मिनट से भागा देना, मिनट से मिनट काट देंगे। और इसमें देखिए एक शून्य से एक शून्य कट गया, इसमें बच गया ये तीन, तो तीन एकान तीन और तीन चौके बारह। तो इसमें कितना हो रहा है, यहाँ पे ये चार है तो लिखेंगे चार, और बट्टे की जगह यहाँ पे अनुपात में बदलने है तो बात अनुपात लिखेंगे, और ये एक है तो यहाँ पे लिखेंगे एक। ये क्या हो जाएगा दूसरा का तीन सौ चालीस सेंटीमीटर का चार मीटर से।
नंबर देख लीजिए दिया हुआ है आंसर हो
तो जिस प्रकार से हमने दूसरा और पहला नंबर में देखा था किलोग्राम को ग्राम में बदला था, इसी प्रकार से देखिए ये मीटर वाले को हम क्या करते हैं, इसको सेंटीमीटर में बदल देते हैं। सेंटीमीटर में बदलेंगे तो आसानी से ये निकल जाएगा। तो हमें पता है यहाँ पे देखिए इस-, इसमें सेंटीमीटर क्या है, पहले है, और जैसे यहाँ पे देख लीजिए इसमें पहला नंबर में यहाँ पे देख लीजिए ये जो है ना तीन किलोग्राम, यहाँ पे ये उल्टा है इसमें, यहाँ पे देखिए कि, किलोग्राम क्या है, बड़ा होता है हमेशा ग्राम से, तो इसी प्रकार से सेंटीमीटर से बड़ा इसमें है क्या, मीटर है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे तीसरा नंबर में एक मीटर में, एक मीटर, एक मीटर में कितना होता है, एक सौ सेंटीमीटर होता है, एक सौ सेंटीमीटर होता है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे चार मीटर है तो चार सम, चार मीटर में कितना हो जाएगा, मीटर में चार मीटर में यहाँ पे कितना हो जाएगा, चार सौ चार गुने एक सौ यानी कि चार सौ सेंटीमीटर हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे ये दिया हुआ है तीन सौ सेंटीमीटर, यहाँ पे लिखेंगे पहले हम क्या करेंगे, इसको लिखेंगे नीचे वाले को तीन सौ चालीस सेंटीमीटर, सेंटीमीटर बट्टे यहाँ पे क्या है चार सौ सेंटीमीटर, तो लिखेंगे चार सौ सेंटीमीटर। सेंटीमीटर हम इसमें क्या किए हैं, मीटर को बदले हैं सेंटीमीटर में। तो यहाँ पे हम देखिए ये शून्य से ये शून्य कट जाएगा, इसमें बच गया चौंतीस और यहाँ पे चालीस। तो चालीस को हम हाफ करेंगे, दो से काटेंगे तो यहाँ पे बीस दूनी के चालीस और ये, ये हो जाएगा सत्रह दूनी के चौंतीस। तो इसमें कितना हो रहा है सत्रह, ऊपर वाले को पहले लिखते हैं और बट्टे की जगह अनुपात लिखेंगे इसमें, क्योंकि अनुपात में हमें कह रहा है बदलने के लिए। और ये हो गया बीस, यही क्या हो जाएगा तीसरा का सी नंबर का आंसर। अब है डी नंबर, डी नंबर देखिए ये दिया हुआ है रुपया में, ये क्या दिया है रुपये में। तो रुपये में हम देखिए एक रुपया में, एक रुपया में आप लोगों को याद रखना है एक सौ पैसा होता है, एक सौ क्या होता है पैसे होता है। तो एक रुपया में अगर एक सौ पैसे होता है तो यहाँ पे क्या है पचहत्तर रुपया है, तो यहाँ पे पचहत्तर रुपया है तो हम क्या करेंगे पचहत्तर को गुना कर देंगे एक सौ से, एक सौ क्या चीज़ में पैसे में बदलना है तो पैसे से गुना करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पचहत्तर है तो लिखेंगे पचहत्तर, पचहत्तर पर कितना शून्य हो जाएगा एक दो, तो हम दो शून्य डाल देंगे। ये क्या चीज़ में आ गया पैसा में आ गया, ये पचहत्तर सौ पैसा, पचहत्तर रुपया में हो गया पचहत्तर सौ पैसा। अब क्या करना है आपको, सबसे पहले क्या है पचहत्तर, तो यहाँ पे हम लिखेंगे पचहत्तर सौ पैसा को इसमें बदल दिए हैं। सबसे पहले नीचे वाले को लिखते हैं और बट्टे में ये दो सौ पैसा है तो लिखेंगे दो सौ पैसे पैसे। तो अब यहाँ पे हम इनको काटेंगे तो ये दो शून्य से ये दो शून्य कट गया, इसमें बच गया पचहत्तर और इसमें दो। तो हम डायरेक्ट इनको क्या करेंगे, इसमें लिखेंगे पचहत्तर अनुपात ये दो, ये क्या हो जाएगा दूसरा नंबर में क्या है, दूसरा नंबर में दिया हुआ है निम्नलिखित अनुपातों का सरलतम रूप लिखिए।
अब देखिए इनका।
इसमें देखिए यहाँ पे ये क्या है, अनुपात में दिया हुआ है और इसको सरलतम यानी कि इनको छोटा करके लिखना है, सरल रूप में इनको लिखना है। तो चलिए इनको देख लेते हैं कैसे लिखेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें देखिए सबसे पहले हम ऊपर में किसको लिखते हैं, यहाँ पे जब हम तीन नंबर में क्या किया था, पहले यहाँ पे नीचे वाले को लिखे थे तीन सौ चालीस और बट्टे में यहाँ पे जब दिया हुआ था चार मीटर तो चार मीटर को नीचे वाले में लिखे थे। इसी प्रकार से यहाँ पे पहले क्या करेंगे, हम पैंतालीस वाले को लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बराबर पैंतालीस और अनुपात की जगह पे बटा देंगे और ये साठ है तो लिखेंगे साठ। अब इनको काटिएगा, इनको काटना है आपको, यहाँ पे देखिए इनको काटिएगा पंद्रह से तो पंद्रह तिया के पैंतालीस तीन बार में और पंद्रह चौके साठ। अब हम इनको क्या करते हैं, फिर से अनुपात में वैसे ही लिख देंगे। यही क्या करना था, ऐसे ही हमें सरल करना था। इनको लिख सकते हैं पहले तीन और ये बटा बटा की जगह पे अनुपात लिखेंगे और ये हो गया चार। यही क्या हो जाएगा पहला का आंसर, ये नंबर का आंसर हो गया। अब है बी नंबर, बी नंबर को भी इसी प्रकार से करेंगे। सबसे पहले ये इसको लिखेंगे ऊपर में एक सौ चौवालीस अनुपात की जगह पे बटे दे दिए और ये चौरासी। अब इसमें भी काट लेंगे। सबसे पहले देखिए ये डायरेक्ट करते हैं तो इसमें बारह से भी कटेगा, लेकिन आप लोगों को ऐसे समझ में नहीं आएगा, इसलिए हम छोटा करके काट लेते हैं। इसमें हम चार से काटेंगे तो चार दूनी के आठ और चार एका चार, और इसको काटे तो यहाँ पे चार से तो चार तिया के बारह, इसमें चौदह में से बारह घटेगा तो इसमें कितना हो जाएगा, दो बच गया इसमें और ये चार तो चौबीस, तो चौबीस कितना बार में आ रहा है यहाँ पे चार कान में छः बार में, तो छः बार लिख दिए, यहाँ पे छः लिख दिए। और फिर से यहाँ पे देखिए ये तीन से कटा, तीन सत्ते के इक्कीस और यहाँ पे बारह तिया के छत्तीस, बारह बार में, तो यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं बराबर में बारह पहले को पहले लिखेंगे और अनुपात में इनको फिर से वापस लिख देना ये सात, ये क्या हो जाएगा दूसरा का सी का, यहाँ पे बी का आंसर हो जाएगा। और है सी नंबर, सी नंबर में भी इसी प्रकार से करेंगे, बराबर में लिखेंगे एक सौ चौरासी और अनुपात की जगह पे बट्टा और ये बारह। अब इसमें देखिए डायरेक्ट यहाँ पे देखिए इसमें भी चार से काटेंगे, चार से काटेंगे चार तिया के बारह और चार चौके सोलह बच गया दो और ये चार, तो चार छक्के चौबीस छियालीस, यानी कि इसमें कितना आ रहा है छियालीस अनुपात। अब देखिए इसमें ये काटिए दोबारा तो नहीं कटेगा, इसलिए डायरेक्ट लिख रहे हैं छियालीस अनुपात तीन, यही क्या हो जाएगा इनका आंसर। अब है इसी प्रकार से तीसरा नंबर।
देख लेते हैं तीसरा नंबर।
अब देखिए तीन नंबर में क्या कह रहा है, तीन नंबर में देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है उपेंद्र का वेतन, उपेंद्र किस कोई एक व्यक्ति है जिसका नाम है उपेंद्र, उनका वेतन यानी कि इसका महीना का प्रति माह, प्रति का मतलब होता है एक, माह का मतलब महीना, तो प्रति माह कितना है वेतन, उपेंद्र का प्रति माह का वेतन है बयालीस हजार रुपया और वह प्रति माह छः हजार रुपया आयकर में जमा करता है, यानी कि ये छः हजार रुपया क्या करता है आयकर में जमा कर रहा है बयालीस हजार में से। तो कह रहा है ज्ञात कीजिए, पहला नंबर ये दिया है, दूसरा बी और ये सी नंबर। तो चलिए पहला नंबर में क्या कह रहा है, आय का आयकर के साथ अनुपात, आय कितना दिया है इनका, आय यानी कि इनका वेतन दिया है बयालीस हजार रुपया और आयकर के साथ अनुपात, आयकर के साथ क्या करना अनुपात, आयकर कितना है इनका, ये देखिए आयकर छः हजार रुपया है, इनका प्रतिमाह क्या है छः हजार रुपया आयकर है। तो चलिए इनको देख लेते हैं अपने कॉपी में।
तो यहाँ पे हम लिखेंगे तीसरा नंबर में, तीसरा का ए नंबर, तीसरा का ए नंबर में सबसे पहले क्या निकालना है आपको लिखना है आय, आय, आय यानी कि वेतन, वेतन बोल सकते हैं। वेतन इनका दिया हुआ है कितना, देख लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है वेतन, इसमें निकाला हुआ है बयालीस हज़ार रुपया तो प्रति माह, तो यहाँ पे हम लिखेंगे बयालीस हज़ार रुपया। और इसका आयकर, आय कर, आय कर, इनका आयकर यानी कि इनका वेतन जमा, इनका वेतन कितना जमा किया है, छः हज़ार रुपया कर रहा है, छः हज़ार रुपया। तो इसमें पूछ रहा है ए नंबर में, इसमें देखिए क्या कह रहा है, आयकर, यहाँ पे कह रहा है आय का आयकर के साथ अनुपात, तो इनका क्या करना है, आय को आयकर के साथ अनुपात करना है। तो इसमें देखिए आय कितना दिया है, बयालीस हज़ार रुपया, तो लिखेंगे हम बयालीस हज़ार रुपया और बट्टे अनुपात करना है तो बट्टे अभी लिख रहे हैं इनको, क्योंकि पहले हम काटेंगे, इसके बाद जो होगा उसको हम अनुपात में लिखेंगे। आयकर, आयकर कितना दिया है, छः हज़ार रुपया, छः हज़ार रुपया, रुपया से रुपया तो डायरेक्ट कट जाएगा। इसमें देखिए तीन शून्य और ये तीन शून्य, तो इसमें छः हो गया, तो छः एकान छः और छः सत्ते के बयालीस। तो इसमें हम पहला ए नंबर में क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे सात है तो लिखेंगे सात और बट्टे की जगह पे अनुपात, और ये हो गया एक, यही क्या हो जाएगा इनका आंसर। पहला का ये नंबर का हो गया। अब है बी नंबर, बी नंबर हम यहाँ पे ऊपर में निकाल लेते हैं। बी नंबर में देखिए क्या कह रहा है, बी नंबर में कह रहा है आयकर का आय के साथ अनुपात। इसमें देखिए उल्टा है इसी का, इसमें आय था तो इसमें आय लास्ट में दिया है, पहले आयकर का, आयकर कितना दिया हुआ है इसमें देखिए आयकर निकला हुआ, पहला का आयकर निकला हुआ है छः हज़ार रुपया, तो हम आयकर को पहले लिख देंगे, यहाँ पे लिखेंगे बी नंबर है, बी नंबर में लिखेंगे बराबर में यहाँ पे लिख देते हैं छः हज़ार रुपया क्या है आयकर है, और बटा में इसके बाद क्या कह रहा है आय, तो आय कितना है इनका बयालीस हज़ार रुपया, बयालीस हज़ार रुपया। तो हम इसको अब काटेंगे, इसमें भी तीन शून्य और इसमें भी तीन शून्य, ये छः एकान छः और छः सत्ते के एक बार में छः और छः सत्ते के बयालीस, सात बार में। तो इसमें कितना हो रहा है एक अनुपात एक आ रहा है ऊपर में एक और अनुपात ये क्या हो रहा है सात, यही क्या हो जाएगा इनका आंसर। तो इसमें देखिए बी नंबर भी देख लिया और सी नंबर दिया हुआ है। सी नंबर में देखिए क्या कह रहा है, सी नंबर में इसमें कह रहा है क्या ये दोनों अनुपात तुल्य है। अब देखिए सी नंबर में क्या कह रहा है, ये क्या ये दोनों अनुपात तुल्य है। तो हमें सबसे पहले ये समझना होगा तुल्य का मतलब क्या होता है, तुल्य हम कैसे समझे। तो आप लोगों को याद रखना है यदि दोनों समान हर वाली भिन्न समान है तब हम कहते हैं कि ये दोनों क्या है अनुपात तुल्य है, यानी कि दोनों भिन्न वाले। यहाँ पे देखिए दो भिन्न हो गया ना, ये हो गया भिन्न के रूप में सात बटे एक क्या है भिन्न के रूप में, और इसमें क्या है एक बटे सात भिन्न के रूप में, और इनका अनुपात यहाँ पे ये देखिए दोनों क्या है अनुपात के रूप में, और ये दोनों अनुपात अगर समान हो, यहाँ पे देखिए ये अगर यहाँ पे सात तो यहाँ पे भी होना चाहिए सात, और अनुपात में यहाँ पे एक तो यहाँ पे भी एक, लेकिन इसमें क्या है नहीं दिया है ऐसा, इसमें क्या दिया है बराबर में पहला दिया है सात अनुपात एक का दिया है सात अनुपात एक, और दूसरा इनके बराबर क्या कह रहा है एक अनुपात दिया है सात, इस प्रकार से दिया है, तो इसके बराबर ये हो रहा है या नहीं ये देखना है आपको। अगर ये होता, अगर इस प्रकार से होता सात अनुपात अगर एक होता तब तो इसके बराबर होता, वरना नहीं होगा। तो ये क्या होगा, नहीं का चिन्ह, क्योंकि ये बड़ा हो रहा है, ये बड़ा हो रहा है और ये छोटा हो रहा है, तो इसमें क्या होगा, नहीं। सी नंबर में हम लिखेंगे नहीं।
अब देख लीजिए इसी
प्रकार से चार नंबर में क्या कह रहे हैं, चार नंबर में कह रहा है एक रिबन, ये अंग्रेजी में भी लिखा हुआ है रिबन, कोई चीज़ है रिबन नाम का, उसकी लंबाई, रिबन की लंबाई जो है दस मीटर दिया हुआ है एवं उनकी चौड़ाई है क्या सेंटीमीटर में, ये क्या चीज़ में दिया है, मीटर में, दस मीटर है और ये चौड़ाई दिया है इनका पच्चीस सेंटीमीटर में। तो कह रहा है निम्न का अनुपात ज्ञात कीजिए। पहला नंबर दिया हुआ है, इनका क्या निकालना है, ए में दिया हुआ है लंबाई का चौड़ाई के साथ, लंबाई का क्या है चौड़ाई के साथ, लंबाई कितना दिया दस मीटर। तो हमें सबसे पहले पता है कि हमें मीटर को या तो सेंटीमीटर में बदलेंगे या फिर सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे। तो हम मीटर को अगर सेंटीमीटर में बदल बदल लेते हैं तो आसानी से पहले निकाल लेते हैं।
चार नंबर में निकाल।
पहला हमें हम लिखेंगे यहाँ पे, पहले हमें पता है कि यहाँ पे देखिए इनकी लंबाई, लंबाई निकालेंगे, लंबाई, लंबाई दिया हुआ है, लंबाई लिख दिए और लंबाई इसमें दिया हुआ है चार नंबर में कितना, दस मीटर, दस मीटर। लंबाई अगर दस मीटर दिया हुआ है तो हमें पता है एक मीटर, एक मीटर, एक मीटर बराबर होता है कितना, एक सौ सेंटीमीटर, सेंटीमीटर। तो यहाँ पे दस मीटर दिया है तो दस मीटर बराबर कितना हो जाएगा, मीटर बराबर हो जाएगा दस गुने एक सौ सेंटीमीटर, एक सौ सेंटीमीटर बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे देखिए दस पर क्या करेंगे हम, तीन ठो शून्य, यहाँ पे दो ठो इसमें शून्य है और एक इसमें शून्य, एक पर हम तीन ठो शून्य डाल दिए, तो यहाँ पे एक हज़ार क्या हो गया सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर में, ये हो गया हमारा सेंटीमीटर में। तो इस प्रकार से यहाँ पे देखिए दस मीटर में कितना हो गया एक हज़ार सेंटीमीटर। और दूसरा यहाँ पे चौड़ाई, इनका चौड़ाई दिया हुआ है, चौड़ाई, इनकी चौड़ाई कितना दिया है चार नंबर में पच्चीस सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर, सेंटीमीटर। हमें क्या करना है, आप लोगों को याद रखना है, मीटर को या तो सेंटीमीटर में बदल लीजिए या फिर सेंटीमीटर को पहले मीटर में बदल लीजिए। तो हमने इसमें मीटर को बदल लिया सेंटीमीटर में, दोनों सेंटीमीटर में आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसमें यहाँ पे एक हज़ार में, यहाँ पे सबसे पहले क्या है इनकी लंबाई, पहला ए नंबर में कह रहा है लंबाई, तो लंबाई इसमें दिया है एक हज़ार सेंटीमीटर, सेंटीमीटर और बट्टे इनकी चौड़ाई कितना दिया है, ये नंबर में कह रहा है चौड़ाई, इसके बाद चौड़ाई दिया है पच्चीस सेंटीमीटर, तो लिखेंगे पच्चीस सेंटीमीटर। अब इनको काटिए, इनको काटिएगा तो यहाँ पे पच्चीस सेकंड पच्चीस, यहाँ पे पच्चीस सेकंड पच्चीस और पच्चीस को चालीस से यहाँ पे डिवाइड कीजिएगा तो यहाँ पे एक हज़ार हो जाएगा। तो यहाँ पे कितना हो रहा है, ये पच्चीस सेकंड पच्चीस, इसमें चालीस, तो यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले क्या, ऊपर वाले को लिखते हैं तो चालीस बट्टी की जगह पे अनुपात और ये एक, यही क्या हो रहा है इनका आंसर हो रहा है पहला का। अब है इसी प्रकार से ये ए नंबर का था, अब है बी नंबर। अब देख लीजिए बी नंबर में क्या दिया है, बी नंबर में क्या है चौड़ाई का लंबाई के साथ, इसी का उल्टा, जिस प्रकार से हमने तीन नंबर देखा इसी प्रकार से चार नंबर में है।
चार नंबर में बी का देखना है, यहाँ पे बी नंबर में कह रहा है लंबाई, पहले इसमें कह रहा था लंबाई पहला में और इसके बाद कह रहा था चौड़ाई, लेकिन इसमें उल्टा है, पहले आपको चौड़ाई लिखना है। तो चौड़ाई कितना दिया है, चौड़ाई दिया हुआ है पच्चीस सेंटीमीटर, तो लिखेंगे पच्चीस सेंटीमीटर और बटा में पच्चीस सेंटीमीटर, ये हो गया हमारा पच्चीस दिया हुआ है। और बट्टे में चौड़ाई इनका लिख दिए पच्चीस सेंटीमीटर, लंबाई कितना दिया है, लंबाई दिया है एक हज़ार सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिखेंगे हम एक हज़ार सेंटीमीटर। अब हम इनको काटेंगे इसी प्रकार से, पच्चीस सेकंड पच्चीस, और पच्चीस को अगर चालीस से यहाँ पे गुना कीजिए तो एक हज़ार आ जाता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, इनको लिखेंगे एक अनुपात चालीस, इस प्रकार से बी नंबर हो गया। अब है सी नंबर, सी नंबर देख लेते हैं। सी नंबर देखिए क्या दिया हुआ है। सी नंबर कह रहा है क्या दोनों अनुपात तुल्य है, तो हमने तुल्य के बारे में बता दिया, जब इनके समान ए के समान बी अगर आ जाए तब जाकर ये तुल्य होगा, वरना ये तुल्य नहीं होगा। जब दोनों का भिन्न समान होगा तब जाके ये तुल्य होगा। तो देखिए इसमें इनका भी यहाँ पे देखिए चालीस बट्टे एक आ रहा है और इसमें देखिए यहाँ पे एक बट्टे चालीस आ रहा है, तो ये समान नहीं हो रहा है। तो इसमें हम सी नंबर में लिखेंगे नहीं, नहीं, यही क्या हो जाएगा इनका आंसर। तो इस प्रकार से हमने चार नंबर तक देख लिया। अगले वीडियो में इनसे आगे देखेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।